दोस्तों, क्या आप भी AI से अपनी लाइफ को AMAZING बनाना चाहते हैं? क्या आप भी AI से अपने वर्क्स को इजी करना चाहते हैं? ऐसे फाइव AI tools जिनसे आप प्रोफेशनल कंटेंट क्रिएटर बन सकते हैं। सो इन दिस वीडियो मैं आपको बताऊंगा five mind blowing AI tools के बारे में जो कि आपके लिए फ्री में अवेलेबल है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। Let's play the video. So our first tool is video BG remover. So दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, यदि हम किसी वीडियो को ग्रीन स्क्रीन के background पर क्रिएट करते हैं तो हम आसानी से उस background को किसी भी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर से रिमूव कर सकते हैं। लेकिन यदि ऐसा ना हो तब भी हम चाहें तो अपनी वीडियो के background को इस टूल से इजीली तरीके से रिमूव कर सकते हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है गूगल पर और टाइप करना है मीडिया डॉट आई ओ वेबसाइट को, और यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है साइन अप पे और गूगल पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से अपनी कोई भी गूगल की आईडी यहाँ पर लॉगिन कर लीजिए। सो आफ्टर लॉगिन दोस्तों यहाँ पर आपको video background रिमूव पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर रिमूव background नाउ पर क्लिक करके अपना कोई भी वीडियो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है जिसका background आप यहाँ पर रिमूव करना चाहते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मेरे पास मेरा एक वीडियो है जिसका मैं background रिमूव करूँगा, तो मैं उसे चूज़ कर लेता हूँ फिलहाल। सो दोस्तों जैसे आप अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लेते हो, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपके इंटरनेट कनेक्शन के ऊपर है। सो, दोस्तों हमारा रिजल्ट यहाँ पर रेडी हो चुका है, लेकिन बिफोर शोइंग इट मैं आपको सबसे पहले ओरिजिनल वीडियो दिखा देता हूँ।
background को इस टूल से इजीली तरीके से रिमूव कर सकते हैं।
सो नाउ दोस्तों अब हम यहाँ पर रिजल्ट देख लेते हैं, क्या रिजल्ट यहाँ पर निकल के आया है।
background को इस टूल से इजीली तरीके से रिमूव कर
सो यू कैन सी दोस्तों हमारा यहाँ पर background इजीली रिमूव हो चुका है। अभी दोस्तों मैं चाहूँ तो यहाँ साइड से कोई भी ग्रेडियंट कलर अपने background पर लगा सकता हूँ। कोई भी यहाँ पर ग्रेडियंट background आपको लेना ले लीजिए। मोर में यहाँ जाकर और भी background आप सेलेक्ट कर सकते हो। टेक्सचर यदि आपको कोई लेना है तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो अपनी वीडियो के लिए
कर सकते हैं background.
और इसके अलावा दोस्तों आप चाहें तो यहाँ से खुद का background भी अपलोड पर क्लिक करके कोई भी background अपनी तरफ से अपलोड करके उसे भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो आपके ऊपर है आपको किस तरह का background यहाँ पर लगाना है। इमेज ले लीजिए, कोई कलर ले लीजिए, कोई वीडियो ले लीजिए, जो भी आप लगाना चाहें background में ईजीली लगा सकते हो। बस आपको यहाँ पर ईजी तरीके से अपनी वीडियो को अपलोड करना है और background यहाँ पर मैजिकल वे में रिमूव हो जाएगा।
So are you want to convert your text into audio? Our next tool is about this and it's Descript. So इसको यूज करने के लिए सबसे पहले आपको Descript software को अपने पीसी या फिर मोबाइल में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है।
सो फॉर डाउनलोडेड आप सभी को जाना है सबसे पहले गूगल पर और यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है डीस्क्रिप्ट डाउनलोड, देन उसके बाद पहली लिंक पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे जाना है, यहाँ पर मिलेगा आपको डाउनलोड का बटन, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और डीस्क्रिप्ट सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लीजिए। So after download and installation आपको इस सॉफ्टवेयर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट राइटिंग पर क्लिक करके अपना कोई भी टेक्स्ट यहाँ पर टाइप कर देना है।
So after write your text आपको यहाँ पर स्टॉक ऑडियोज़ में से कोई भी वॉइस जो है वो चूज़ कर लेनी है। उसके बाद आपकी जैसे ऑडियो रेडी हो जाएगी आपको यहाँ पर इसे प्ले करके चेक कर लेना है।
Welcome back, tech enthusiasts. Today, we have an exciting topic for you, the best laptops under 70,000 rupees. In this video, we'll be exploring some top contenders that offer incredible performance.
So so, इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर किसी भी टेक्स्ट को एज ए ऑडियो कन्वर्ट कर सकते हो। यहाँ पर काफ़ी सारी स्टॉक वॉइसेस भी दे रखी हैं, आप उन सभी को ट्राई कर सकते हो। अलग अलग वॉइस में आप यहाँ पर अपने टेक्स्ट को ऑडियो में कन्वर्ट करके वीडियोस क्रिएट कर सकते हो।
So our next tool is Adobe Podcast.
So so, दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है गूगल पर और यहाँ पर टाइप कर दीजिए Adobe Podcast और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर फर्स्ट वाली वेबसाइट को ओपन कर लेना है। Then दोस्तों आपको यहाँ पर क्विक टूल्स के अंदर जाना है और एनहेंस स्पीच पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको साइन अप कर लेना है यहाँ पर अपनी आईडी से, कोई भी गूगल का अकाउंट आप यहाँ पर लिंक कर सकते हो। सो, दोस्तों हमने यहाँ पर अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट कर लिया है। अभी मैं आपको यहाँ पर अपनी एक ऑडियो सुना देता हूँ जिसको मैंने काफ़ी नॉइज़ के साथ रिकॉर्ड किया है।
सो गाइज़ अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं यहाँ पर इसमें आपको background में काफ़ी सारी नॉइज़ सुनाई दे रही होगी क्योंकि यहाँ पर मैंने अपना फ़ैन वगैरह ऑन कर रखा है।
सो, दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पर अपनी ऑडियो को अपलोड कर देता हूँ। अपलोड होने के बाद कुछ ही मिनटों में यहाँ पर मेरी ऑडियो बिल्कुल एनहेंस हो जाएगी और उसके बाद हम रिजल्ट देखेंगे कितना मैजिकल रिजल्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। सो, यहाँ पर दोस्तों दोनों ऑडियोज़ को मैं यहाँ पर प्ले करके आपको दिखा देता हूँ जिससे आपको दोनों में डिफरेंस पता चल जाएगा कितना ज़्यादा आया है। सो, यहाँ पर दोस्तों मैंने दोनों ऑडियो इंपोर्ट कर ली है। पहली वाली ऑडियो हमारी एडिटेड है जो कि एनहेंस की गई है और सेकंड वाली ऑडियो ओरिजिनल है। तो मैं एक एक करके आपको दोनों ऑडियोज़ प्ले करके दिखाता हूँ, आप लोग उसी से अंदाज़ा लगाइए यहाँ पर रिजल्ट में कितना ज़्यादा डिफरेंट आया है।
सो गाइज़ अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं यहाँ पर इसमें आपको background में काफ़ी सारी नॉइज़ सुनाई दे रही होगी क्योंकि यहाँ पर मैंने अपना फ़ैन वगैरह ऑन कर रखा है।
सो गाइज़ अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं यहाँ पर इसमें आपको background में काफ़ी सारी नॉइज़ सुनाई दे रही होगी क्योंकि यहाँ पर मैंने अपना फ़ैन वगैरह ऑन कर रखा है। सो, दोस्तों इस तरह से आप इस टूल का यूज़ करके अपनी किसी भी तरह की नॉइज़ को कैंसिल करके, background नॉइज़ को कैंसिल करके मैजिकल रिजल्ट यहाँ पर देख सकते हो और इस तरह से अपने ऑडियो को और भी ज़्यादा एनहेंस कर सकते हो।
So finally guys, talking about our last tool and it is Runway. As you know guys, we can easily remove any object from pictures but not from videos. So if you want to remove any object from the video, our last tool is about this.
So so, दोस्तों अपनी वीडियो से ऑब्जेक्ट्स को रिमूव करने के लिए सबसे पहले आ जाओ गूगल पर और यहाँ पर टाइप कर दो runway dot com और पहली वाली वेबसाइट को ओपन कर लो। उसके बाद दोस्तों आपको साइन अप पे क्लिक करना है और अपनी आईडी यहाँ पर लॉगिन करनी है। गूगल का कोई भी अकाउंट आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हो।
सो, जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेते हो, आपको यहाँ पर व्यू ऑल AI tools पे क्लिक करना है। Then आपको नीचे जाना है और यहाँ पर आपको इन पेंटिंग पर क्लिक करना है, जो कि एक टूल है। यहाँ पर बहुत सारे टूल्स हैं जो कि AI से रिलेटेड ही हैं सभी टूल्स, आप इनको भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन हमें अभी यहाँ पर ज़रूरत है इन पेंटिंग टूल की, तो आपको इस पर क्लिक करना है। Then दोस्तों आपके सामने ये वाला पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको दोस्तों एसेट्स में अपनी कोई भी वीडियो अपलोड करनी है। सो दोस्तों सबसे पहले हम अपना वीडियो यहाँ पर अपलोड कर लेते हैं जिससे हमें ऑब्जेक्ट को रिमूव करना है, तो अपलोड पर क्लिक करेंगे हम लोग। सो यहाँ पर हमारी अपलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। अपलोडिंग कंप्लीट होने के बाद देखिए यहाँ पर हम कैसे ऑब्जेक्ट को रिमूव करते हैं। सो ये वीडियो हमारा यहाँ पर आ चुका है। अभी इस पर डबल क्लिक करेंगे तो वीडियो हमें यहाँ पर पूरी स्क्रीन पे शो होने लगेगा। सो, इस वीडियो में दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने दो पर्सनस हैं, इनमें से एक पर्सन को मैं रिमूव करने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ब्रश का साइज़ यहाँ से पहले बढ़ा लेना है और यहाँ पर उस ऑब्जेक्ट के ऊपर इस ब्रश को चला देना है जिसे आप अपने वीडियो से रिमूव करना चाहते हैं। यस गाइस, वीडियो से आसानी से रिमूव कर पाएंगे आप ऑब्जेक्ट को। तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया और अभी बस मैं यहाँ पर अपना क्लिक छोड़ देता हूँ और ये ऑटोमेटिक AI टूल अपने आप वर्क करेगा और अपने आप ही इस ऑब्जेक्ट को रिमूव कर देगा। सो you can see दोस्तों यहाँ पर हमारा पर्सन जो है वो रिमूव हो चुका है। अभी मैं यहाँ पर इसे प्ले करके वीडियो को आपको दिखाता हूँ। You can see दोस्तों यहाँ पर इस कंप्लीट वीडियो से हमारा पर्सन जो है वो रिमूव हो चुका है, वो भी बहुत ही आसानी से। इसी तरह से दोस्तों आप कोई भी वीडियो लेकर उससे ऑब्जेक्ट को रिमूव कर सकते हो, किसी व्यक्ति को रिमूव कर सकते हो और जैसे ही रिमूव हो जाता है उसके बाद आप एक्सपोर्ट से अपनी वीडियो को वापस से एक्सपोर्ट भी कर सकते हो।
So if you want to remove unwanted object from your picture, so this is the perfect tool for you and it is cleanup.picture. So इस टूल की मदद से दोस्तों आप आसानी से अपनी किसी भी फोटो से, किसी भी पिक्चर से किसी भी व्यक्ति को या ऑब्जेक्ट को इजीली रिमूव कर सकते हो।
सो नाउ दोस्तों यदि आपको इमेजेस से किसी भी ऑब्जेक्ट को रिमूव करना है तो क्या करना है, गूगल पर जाइए, cleanup.picture नाम की इस वेबसाइट को ओपन कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपलोड करना है अपना कोई भी फ़ोटो जिससे आप ऑब्जेक्ट को रिमूव करना चाहते हैं, तो क्लिक कर दीजिए और कोई भी फ़ोटो यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं सबसे सिंपल से शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर ये वाला फ़ोटो अपलोड कर लेता हूँ। मैं मल्टीपल फ़ोटोज़ पर आपको ये ट्राई करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर कंटिन्यू कर लेते हैं। अभी हमारे सामने एक बीच है जहाँ पर एक पर्सन साइकिल चला रहा है, तो हम इसको रिमूव करेंगे इस तरीके से। बस ब्रश को इसके ऊपर चला देना है और बस उसके बाद जैसे ही आप क्लिक छोड़ते हो ऑटोमेटिकली ये वेबसाइट जो है यहाँ से ऑब्जेक्ट को रिमूव कर देगा। You can see दोस्तों हमें यहाँ पर अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिल रहा है। इस बाइसिकल को भी मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ इसी तरीके से। सो you can see दोस्तों यहाँ पर मैं आपको प्रीव्यू दिखाया था, पहले ये था और उसके बाद रिजल्ट हमें यहाँ पर ये देखने को मिला। तो इस तरीके से दोस्तों आप रिमूव कर सकते हो। और अभी मैं यहाँ पर आपको एक और थोड़ा सा हार्ड पिक्चर लेकर उस पर ट्राई करके दिखाता हूँ इसे। तो यहाँ पर मैं ये वाला इमेज ले लेता हूँ। अब इस इमेज से दोस्तों हम इस पर्सन को रिमूव करेंगे और देखिए कितने अमेजिंग तरीके से ये टूल वर्क करेगा। तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इस पर्सन को परफेक्टली।
देन दोस्तों हम क्लिक छोड़ देंगे। नाउ यू कैन सी दोस्तों हमें यहाँ रिजल्ट क्या देखने को मिल रहा है। यहाँ पर पर्सन प्रॉपर तरीके से गायब हो गया है, हमारी बोट भी यहाँ पर एकदम प्रॉपर तरीके से शो हो रही है। तो इस तरह के AMAZING रिजल्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं इस टूल की मदद से। देखिए इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों मैं आपको एक और इमेज पर इसे ट्राई करके दिखा देता हूँ। फाइनली यहाँ पर एक और इमेज ले लेते हैं। ये रही हमारी इमेज। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इस हॉर्स को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। सबसे पहले हम सेलेक्ट कर लेंगे इस हॉर्स को यहाँ पर इस तरीके से। ये तो सिंपल है फिर भी काफ़ी है, लेकिन इससे पहले वाले इमेज में तो काफ़ी हार्ड था, उसके बाद भी इस वेबसाइट ने बहुत अच्छे से काम किया। यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो हॉर्स हमारा रिमूव हो गया। मैं आपको प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों ये वेबसाइट वर्क करती है और AMAZING तरीके से आपके पिक्चर से कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी पर्सन हो, कुछ भी हो, सभी चीज़ों को ईजिली रिमूव कर देती है।
इन सभी टूल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से इनको यूज़ कर सकते हैं। सो, दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना। एंड दोस्तों एक और AMAZING AI टूल है जो कि आपको यहाँ नजर आ रहा होगा, इसे जोर से प्रेस कर दीजिए और हमारे साथ कनेक्ट रहिए हमेशा के लिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए till then and see you again.